हेलो दोस्तों, आप सभी का KR EDUCATION HUB पे स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। यहाँ पे जो है railway ने group d की पोस्ट यहाँ पे ख़त्म कर दी है। अब जो है group d वाले भी यहाँ पे group c के अंदर आएंगे। तो देख लेते हैं सारा कुछ जो है एक लेटर viral हो रहा है और इस लेटर में जो है क्या कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पे सभी पोस्टों को, आपके एक गजिटेड पोस्टों को, बी ग्रुप की पोस्टों को और सी ग्रुप की पोस्टों को क्लासीफाइड किया है कि ए में कौन कौन से आएंगे, बी में कौन से आएंगे और सी में कौन से आएंगे। और यहाँ पे जो है डी group d पोस्ट को यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है। सभी लेवल 1 से 7 की पोस्टें जो है यहाँ पे आपके group c में आएगी। तो अपन सारा कुछ देखते हैं डिटेल से इसमें क्या कुछ है इस लेटर में। और साथ ही दोस्तों अपन बात भी करेंगे कि railway के अंदर जो है आपको वेतन वृद्धि का लाभ हमेशा मिलता रहेगा, लेकिन आपको जो है promotion यहाँ पे नहीं मिलेगा। एम के अंदर आपको जो है वेतन वृद्धि जो है हर 10 साल में ज़रूर होती रहेगी, लेकिन आपको जो है promotion यहाँ पे नहीं मिलेगा। आप अगर group c में भर्ती होते हो तो आप जो है group c से ही रिटायर हो जाओगे। तो देख लेंगे सारा कुछ इसमें। तो देख लेते हैं इस लेटर में जो है क्या कुछ लिखा हुआ है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये जो लेटर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, भारत सरकार का, मिनिस्ट्री ऑफ railway, rail मंत्रालय। तो यहाँ पे जो है इसका आरबी नंबर ये हो गया। और ये जो लेटर है 17/1/2023 को ही रिलीज हुआ है, यानी बहुत ज़्यादा पुराना लेटर नहीं है। ये 17 जनवरी 2023 को यहाँ पे रिलीज हुआ है और फाइल नंबर इसका ये हो गया। अब इस लेटर का जो सब्जेक्ट क्या है दोस्तों, classification of railway service consequent upon implementation of railway service revised pay rule 2016। तो यहाँ पे रिवाइज रूल यानी ये 2016 के जो रूल बने हुए थे इनमें रिवाइज किया गया है। यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जाएगा। दूसरा यहाँ पे पोस्टों का जो है क्लासिफिकेशन किया गया है दोबारा से। तो अपन देखेंगे कि किस प्रकार जो है यहाँ पे कौन सी पोस्टों को किस ग्रुप में डाला डाल दिया गया है। तो इसमें सारा कुछ देखते हैं अपन। इसमें लिखा है in exercise of powers conferred, यानी इस 309 आर्टिकल के तहत यहाँ पे आप संविधान के 309 आर्टिकल के तहत जो प्रेसिडेंट है वो पावर रखता है कि railway के जो है जनरल और स्पेशल जो ऑर्डर है वो टाइम टू टाइम यहाँ पे रिवाइज कर सकता है। और इसमें जो है railway service post shall be classified as follow, और railway सर्विस जो है उनको क्लासीफाइड किया गया है इस प्रकार से नीचे जो दिया हुआ है अपन देखते हैं वन बाय वन सारा कुछ जो है क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है पॉइंट नंबर 1 में, a railway service post carrying the pay in the pay matrix at the level from 10 to 17 exiting excluding the post falling in SI number 2 and 3 below। यानी इन दोनों को अगर छोड़ दे अपन, एक्सक्लूड कर दे इन दोनों को, तो यहाँ पे लेवल 10 टू 17 यानी लेवल 10 से लेवल 17 के जो सभी पोस्ट हैं वो आपके आएगी ग्रुप ए गजिटेड पोस्टों में आएगी। यानी आपको जो है इन दोनों को बाहर करना है और इनके अलावा आपके लेवल 10 से लेवल 17 की जो सारी पोस्ट है वो ग्रुप ए गजिटेड में आएगी। उसके बाद में जो है आपके ग्रुप बी में आएगी a railway service post carrying the pay in the pay matrix at level 8 and 9 excluding the post falling in S I number 3 below. यानी इस 3 नंबर को अगर अपन छोड़ देंगे और आपके जो है लेवल एट और नाइन इनमें जो पोस्ट आएगी वो आपकी ग्रुप बी में आएगी। और यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि the post of assistant nursing officer in level ten of the pay matrix, principal head master head mistress secondary high school equivalent basic grade and senior grade in level ten and level eleven of the pay matrix and non functional grade of group B gazetted post of various organisation railway service R B S S R B S S in level ten of the pay matrix will continue to be classification as group B gazetted. यानी ये सभी जो पोस्ट हैं दोस्तों, ये भी आपके जो है ग्रुप बी की पोस्टों के अंदर आएगी, गजेटेड ग्रुप बी की पोस्टें कहलाएगी ये सभी पोस्टें भी। इसके बाद में group c में अपन देखते हैं कौन कौन सी पोस्ट आएगी। तो देखो यहाँ पे है लिखा हुआ है a railway service post carrying the pay in the pay matrix at the level from one to seven. देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि लेवल वन से लेके लेवल सेवन तक की जो सारी पोस्टें हैं आपके जो group c में आएगी, यानी आपकी लेवल वन में आती है आपकी group d. तो अब जो है group d, अब group d, डी में group d में नहीं रहेगी, वो आपके जो है group c में काउंट की जाएगी। आपके group d नाम की अब railway में कोई पोस्ट नहीं रहने वाली दोस्तों। आगे लिखा हुआ है post of senior S O accounts, senior travelling inspector accounts, senior inspector store in level eight and nine non functional of the pay matrix. तो देखो यहाँ पे कहा गया है कि आपके जो ये पोस्टें हैं एस ओ की हो गई या ये सीनियर इंस्पेक्टर की हो गई स्टोर के अंदर, ये पोस्टें भी आपकी लेवल एट और नाइन में है, लेकिन फिर भी जो है इनको group c में काउंट किया जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये जो है नॉन फंक्शनल है। यहाँ पे इनको वेतन वृद्धि का लाभ दिया गया है, इनको यहाँ पे promotion नहीं दिया गया है, तो यहाँ पे इनको भी अपन group c के अंदर ही मानेंगे। इसके अलावा pay matrix senior nursing superintendent in level eight of the pay matrix, chief nursing superintendent in level ten of pay matrix, primary school teacher, trained graduate teacher, post graduate teacher and equivalent basic senior selection grade working in level eight nine ten eleven. देख लो यहाँ पे जो है आपके ये सभी पोस्टों वाले अगर ग्रुप आपके लेवल एट में काम करेंगे, लेवल नौ में करेंगे, लेवल टेन में करेंगे, लेवल इलेवन में करेंगे, इन सभी ग्रुप में, यानी कि अगर वैसे एज पर रूल देखा जाए तो लेवल आठ और नौ वालों को अपन ग्रुप बी की गजेटेड पोस्ट मानेंगे और ग्रुप दस से लेवल दस से ऊपर की जो पोस्टें हैं सत्रह तक उसको अपन ग्रुप ए की पोस्ट मानेंगे। लेकिन आपको जो है इन सभी को यहाँ पे लेवल एट नाइन टेन इलेवन इन सब में नौकरी करने के बाद में इनको जो है group c में माना जाएगा। ये जो पे मैट्रिक्स आपको बार बार दिख रहा है दोस्तों, इसका मतलब है कि आपको जो है यहाँ पे वेतन वृद्धि का लाभ दिया जाएगा, आपको जो है यहाँ पे promotion नहीं दिया जाएगा। जैसे अब मैं बात करूँ स्टेशन मास्टर की, स्टेशन मास्टर बयालीस सौ में भर्ती होता है, इसको एज पर रूल छियालीस सौ मिलता है। तो छियालीस सौ के बाद में इसको आगे जो promotion होता है वो ग्रुप बी की पोस्ट या ग्रुप ई की ए की पोस्ट तक पहुँच जाते हैं लोग, लेकिन यहाँ पे इनको जो है हमेशा सी ग्रुप में रखा जाता है। तो यहाँ पे ये आपके लेवल सिक्स में होता है, ये लेवल सेवन में हो जाएगा।
इसके बाद में इनको लेवल एट भी मिलता है, अड़तालीस सौ ग्रेड भी मिलता है और चौवन सौ भी मिलता है, यानी एट और नाइन। अब देखो वैसे अगर एज पर रूल अपन माने तो एट और नाइन वाले को जो है ग्रुप बी गजिटेड पोस्ट होनी चाहिए, लेकिन यहाँ स्टेशन मास्टर एसएस बनने के बाद भी चौवन सौ ग्रेड तक पहुँचने के बाद भी group c के अंदर ही रहता है दोस्तों। जबकि आप स्टेट के अंदर देखोगे अगर एक टीचर थर्ड ग्रेड में अगर भर्ती होता है तो वो सेकंड ग्रेड में हो जाएगा कुछ साल बाद में, उसके बाद में जो है वो फर्स्ट ग्रेड टीचर बन जाएगा। यहाँ पे थर्ड ग्रेड वाला टीचर जो है एक गजिटेड पोस्ट से होकर निकल रहा है, एक राजपत्रित अधिकारी बन के निकल रहा है, जबकि railway में ऐसा नहीं होता। ये तो ये बहुत ही भेदभावपूर्ण नीति है, ये railway की जो है ठीक पॉलिसी नहीं है। इसमें अगर आपको जो है अड़तालीस सौ ग्रेड मिल रहा है तो आपको यहाँ पे आपको पोस्ट का भी लाभ देना चाहिए, आपको जो पोस्ट गजिटेड होना चाहिए, जबकि railway में ऐसा नहीं होता है। आपको जो है आपकी वेतन वृद्धि भले की जाएगी लेकिन आपको पोस्ट का लाभ नहीं दिया जाएगा। इसको ये पे मैट्रिक्स बोल दिया करते हैं दोस्तों। इसके बाद में वर्क, अ, लिखा हुआ है senior dietitian in level eight of the pay matrix will continue to be classified as group C. यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है इन सब के पास में आठ नौ दस ग्यारह लेवल होने के बाद भी इनको group c में ही रखा जाएगा। ये लिखा हुआ है the group C cadres upgraded to level eight and level nine non functional in terms of boards letter R B number एक सौ पचपन ओब्लिक दो हज़ार बाईस डेटेड सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस और ये लेटर नंबर हो गया। दोस्तों अभी आप सभी ने सुना होगा कुछ दिन पहले नवंबर के अंदर ये सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस को rail मंत्री जी ने, माननीय rail मंत्री जी ने जो है यहाँ पे अपग्रेडेशन पॉलिसी लाए थे और वो जो है railway में बहुत जल्दी लागू भी हो जाएगी। इसके ऊपर जो है मैंने एक डिटेल वीडियो भी बना रखा है कि अपग्रेडेशन में जो है किन किन को फ़ायदा मिलेगा। यहाँ पे train मैनेजर और लोको पायलट्स को यहाँ पे फ़ायदा नहीं मिलेगा और सभी सुपरवाइजर्स को यहाँ पे फ़ायदा मिलेगा और बहुत अच्छे promotion है। हालांकि यहाँ पे जो है स्टेशन मास्टर को कोई खास फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि स्टेशन मास्टर को पहले भी चौवन सौ तक जा रहा था और अपग्रेडेशन के बाद भी जो है यहाँ पे चौवन सौ तक पहुँच रहा है। बस ये है कि इनको जो है यहाँ तक पहुँचने में अब थोड़ा टाइम कम लगेगा। बाकी यहाँ सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा वो कॉमर्शियल वालों को होगा, जिनकी जो अट्ठाईस सौ ग्रेड में या दो हज़ार ग्रेड में वो भर्ती होते हैं, वो पहले जो है लास्ट छियालीस सौ ग्रेड तक पहुँचते थे। अब जो है अपग्रेडेशन की पॉलिसी आने के बाद में वो लोग भी जो है चौवन सौ तक पहुँचेंगे नॉन फंक्शनल में। यहाँ पे इनको कोई गजिटेड पोस्ट नहीं दी जाएगी, ये हमेशा group c के अंदर ही रहेंगे, ग्रुप बी में नहीं जाएंगे जब तक ये कोई डिपार्टमेंटल एग्जाम देके ए ओ एम वगैरह या फिर जो है ए सी एम वगैरह डी सी एम वगैरह के एग्जाम नहीं क्लियर कर लेते हैं, तब तक ये जो है group c के अंदर ही रहेंगे। इसके बाद में दोस्तों साफ साफ लिखा है नोट्स में, a person placed in higher level of pay matrix under in situ promotion scheme M A C P. ये आ गया M A C P. M A C P का मतलब होता है आपको यहाँ पे वेतन वृद्धि का लाभ दिया जाएगा, आपको promotion का लाभ यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। Scheme will continue to retain the classification of his basic post, यानी उसकी बेसिक पोस्ट के ऊपर ही वो रहेगा जिस पोस्ट पे वो भर्ती होता है। The classification of non functional post senior and selection grade post of teaching school staff will continue to be remain the same as applicable to basic grade post. वो ये सभी लोग भी जो है अपनी बेसिक ग्रेड पोस्ट पे रहेंगे। इसके बाद में the assistant section officers of railway board secretariat service R B S S and personal assistant of railway board Secretariat stenographers service R B S S will continue to be classified as group B non gazetted. देखो दोस्तों, इनके पास में जो है इनको ग्रुप बी पोस्ट में रखा गया है, लेकिन इनको जो है गजिटेड फिर भी नहीं बनाया गया है इन सभी पोस्टों को। यहाँ पे ग्रुप बी में रहेंगे लेकिन नॉन गजिटेड रहेंगे। As laid down in respective service rules, respective इनके जो सर्विस रूल है उसके अकॉर्डिंग ये गजिटेड नहीं रहेंगे, हालांकि ग्रुप बी में इनको डाल दिया गया है। इसके बाद में if higher classification than that indicate above in presently prescribed for any specify post in the respective service rules the same continue till further order. यानी अगले फर्द आपके जो ऑर्डर है तब तक जो है सारा कुछ यहाँ पे सेम रहने वाला है। इसके बाद में आप पढ़ सकते हो सारे कुछ आपके दो नंबर पॉइंट तीन नंबर सारे इसमें जो है क्या क्या सारा कुछ लिखा हुआ है। और यहाँ पे जो रिवाइज रूल था 2016 का उसको चेंज करके और यहाँ पे उस 2016 वाले रूल में जो है group d भी हुआ करती थी पोस्ट, अब group d पोस्ट को यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है। और इसके रिगार्डिंग जो है यहाँ पे accordingly the president is pleased to direct that rules 106 and 7 of Indian railway establishment code fifth edition उन्नीस सौ पिचासी, यानी इसका जो रूल नंबर 106 और 107 है इसके लिए अमेंडमेंट भी यहाँ पे निकाल दिया गया और अमेंडमेंट स्लिप जो है यहाँ पे एडवांस में निकाल दी गई, करेक्शन स्लिप 145 जो कि इसी के साथ इस वीडियो में आपको मिल। दोस्तों इसमें जो है आप देख पाएंगे यहाँ पे जो है ये इन सभी को जो है कॉपीज़ की भेजी भेजी गई है इंप्लीमेंट के लिए। और इसमें ये देखो आपके एडवांस करेक्शन स्लिप 145 है, इसमें सारा कुछ आप पढ़ सकते हो, गजिटेड में कौन रहेंगे, नॉन गजिटेड में कौन कौन रहेंगे और सारे को जो है पोस्टों का क्लासिफिकेशन इसमें किया गया है। तो दोस्तों इस पीडीएफ का जो है मोरल ये निकला है कि आपके जो है group d की पोस्ट यहाँ पे खत्म कर दी गई है और आपका जो promotion होगा दोस्तों वो एमएसीपी के तहत होगा, आपकी वेतन वृद्धि होगी, आपका यहाँ पे कोई लीगल promotion यहाँ पे नहीं होने वाला है। इसके बाद में दोस्तों ये जो पीडीएफ है मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा, आप अगर टेलीग्राम ग्रुप में ऐड नहीं हुए हमारे तो आप टेलीग्राम ग्रुप में जरूर ज्वाइन हो जाए। वहाँ पे बहुत सारे selected station master, group D employee और जो कार्यरत कर्मचारी है वो भी है उसमें, तो हर टॉपिक पे डिटेल से चर्चा होती है। तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन जरूर ज्वाइन कर लिए, जिसका कि लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो I hope दोस्तों ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को like share and subscribe करें। Thank you.